स्वागत है आपके अपने ही चैनल Five Stocks में। देख लेते हैं कल मार्केट कैसा रहेगा, कौन-कौन से स्टॉक मूव कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में हमारा Telegram ग्रुप का लिंक दिया गया है, जिसे आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें intraday अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड किए जाते हैं। सबसे पहले बात करेंगे हम Nifty 50 के बारे में। तो आप देख सकते हैं Nifty 50 में क्या हुआ। Nifty 50 में यहाँ ओपनिंग हुआ और इसका लगा कि लो ब्रेक होगा, लेकिन यहाँ से मार्केट बाउंस बैक किया और लगभग 150 से 200 पॉइंट मार्केट ऊपर। फिर यहाँ से रिजेक्शन आया और आप देख सकते हैं यहाँ से भी नीचे के भी कुछ पुट्स काफी अच्छे टारगेट्स देखे गए हैं इसमें। फिर एक रेंज में ही ये कंसोलिडेट किया और 21,330 के राउंड में ये क्लोजिंग दे दिया। कल के लिए क्या प्लानिंग होगा इसमें? अगर मान लीजिए मार्केट इसी रेंज में फ्लैट ओपन होता है और 21,377 के ऊपर निकलता है, फिर हम इसमें बाई साइड प्लान करेंगे और टारगेट 21,450 के राउंड लेवल तक हम इसमें बैठने का मौका मिल सकता है। सेल साइड का प्लान होगा जब मान लीजिए मार्केट इस रेंज में ओपन होता है और 21,290 जो ये लेवल है या फिर ये बॉक्स है, इसके नीचे अगर ब्रेक दिखता है या फिर यहीं पे ओपन होके और इसके नीचे 15 मिनट यहाँ पे सस्टेन दिखता है, मतलब एक बियरिश कैंडल दिखता है जैसे ये कैंडल है, और इसके बाद हम इसमें पुट साइड प्लान कर सकते हैं। पहला टारगेट कंसीडर करेंगे 21,200 के राउंड लेवल, देन आगे 21,150 तक के टारगेट्स भी देखने को मिल सकते हैं। देख लेते हैं bank nifty. देख लीजिए bank nifty में क्या हुआ। bank nifty में ओपनिंग हुआ, इसका लो ब्रेक हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, लेकिन ये एक ट्रैप था और यहाँ से मार्केट लगभग 350 पॉइंट ऊपर देख सकते हैं। फिर ऊपर रिजेक्शन आया है 11 बजे के कैंडल में और यहाँ से मार्केट काफी अच्छे फॉल्स इसमें देखने को मिले Nifty बैंक के अंदर, और यहाँ से करीब से करीब 500 से 600 पॉइंट Nifty बैंक नीचे आया। आप देख सकते हैं। फिर इस रेंज में ही मार्केट क्लोजिंग दे दिया। कल के लिए क्या प्लानिंग होगा, अगर मान लीजिए इस रेंज में मार्केट ओपन होता है, इस रेंज में अगर ओपन होता है और इसके ऊपर निकलता है, अगर 47,628 का ये लेवल अगर ऊपर ब्रेकआउट देगा, फिर हम इसमें कॉल साइड प्लान कर सकते हैं और टारगेट 47,800 के राउंड लेवल तक ट्रेवल करने का मौका मिल सकता है। लेकिन ऐसा मार्केट मेरे हिसाब से तो नहीं होना चाहिए, क्योंकि फॉरेन मार्केट भी अभी क्लोजिंग पे है और मार्केट हो सके तो एक रेंज में ही कंसोलिडेट करे या फिर इस रेंज में ओपन होके और सैंतालीस छह सौ तीस के ऊपर निकलता दिखता है, हम फिर इसमें कॉल साइड प्लान करेंगे और टारगेट सैंतालीस आठ सौ के नियर अबाउट हम इसको ट्रैवल कर सकते हैं। सेल साइड का प्लान होगा जब इस लेवल पे मार्केट ओपन होता है और ये जो अपना लेवल है सैंतालीस चार सौ का राउंड लेवल, अगर इसको ब्रेक करता है नीचे सेल साइड हम प्लान कर लेंगे और टारगेट सैंतालीस दो सौ पचास तक के नियर अबाउट ट्रेवल करने का मौका मिल सकता है। देख लेते हैं stocks जो पिछले दिन दिए गए थे कैसे परफॉर्म किए। पहला था हिंडाल्को इंडस्ट्रीज, देख सकते हैं लेवल पे ही ओपनिंग हुआ 560, टारगेट 565, कहाँ तक गया है देख सकते हैं 572 का हाई लगाया है इसने। जिसने भी इसमें ट्रेड लिया होगा आई होप काफी अच्छे प्रॉफिट्स बनाए होंगे इसमें। सेकंड पिक दिया गया था सिप्ला लिमिटेड, इसमें बाई लेवल था, देख सकते हैं रेंज में ओपन हुआ और सेकंड कैंडल में इसका ब्रेकआउट हुआ। यहाँ पे बाई साइड प्लान था अपना 1232 के ऊपर, टारगेट 1245, लेकिन ये 1242 मतलब तीन पॉइंट से टारगेट मिस कर दिया। देन फिर ये आके एसएल हिट हुआ होगा। अगर जिसने भी यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग नहीं किए होंगे या फिर एसएल कॉस्ट टू कॉस्ट नहीं किए होंगे, देन उनका एसएल भी हिट हुआ होगा। अब देख लेते हैं कल के लिए दो stocks. फर्स्ट stocks है विप्रो, काफी बुलिशनेस है आईटी सेक्टर में, आप देख ही रहे हैं। इसमें बाई प्लानिंग होगा चार सौ पैंसठ के ऊपर, जिसका एसएल चार सौ इकसठ का बना के चलेंगे और टारगेट चार सौ उनहत्तर देखने को मिल सकता है। सेल करेंगे अगर पाँच सौ अंठावन के नीचे मार्केट निकलता है, जिसका एसएल चार सौ बासठ का बना के चलेंगे और टारगेट चार सौ बावन तक ट्रेवल करने का मौका मिल सकता है इसमें। सेकंड पिक होगा कल के लिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। इसमें हम 640 के ऊपर अगर ये निकलता है, हम इसमें बाई साइड प्लान करेंगे, जिसका एसएल 636 मात्र चार पॉइंट्स का बना के चलेंगे और टारगेट 645 देखने को मिल सकता है। सेल करेंगे अगर 635 के नीचे निकलता है, इसका एसएल छह सौ उनतालीस का बना के चलेंगे और टारगेट 630 तक ट्रेवल करने का मौका इसमें भी मिल सकता है। ऐसे ही बेहतरीन लेवल्स stocks के लिए हमारे Telegram ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लें, जिसमें intraday अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड किए जाते हैं। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में एक बार जरूर बताएं अगर वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है। Thank you.